नमस्कार। जिंदगी में एक सफलता कुछ संभावनाओं को जन्म देती है, लेकिन एक विफलता सैकड़ों संभावनाओं को जन्म देती है। इसलिए जिंदगी में हार से डरना नहीं चाहिए, कोशिश लगातार करते रहनी चाहिए, क्योंकि कोशिश में अगर आप विफल भी रहे तो क्यों विफल रहे, दिमाग सैकड़ों तरीके सोचता है, आगे बढ़ने के सैकड़ों रास्ते खुलते हैं। तो कुछ ऐसी ही बातें हम करते हैं Aapke Taare में आपके राशिफल के साथ ज्योतिष गुरु दीपक कपूर जी से। ज्योतिष गुरु, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी नमस्कार।
तो ज्योतिष गुरु दीपक कपूर जी हमारे साथ हैं तेईस मार्च गुरुवार का आप सबका राशिफल लेकर। तो ये तेईस मार्च का दिन यानी आज का दिन कैसा है आपके लिए, इस दिन में क्या संभावनाएं हैं कुछ अच्छा करने की और कौन कौन सी ऐसी बातें हैं जिनसे हमें बचकर निकलना है। तो ये सारी प्लानिंग हम आपके लिए करेंगे ज्योतिष गुरु की मदद से। सबसे पहले मेष और वृषभ, आपका राशिफल।
मेष राशि वाले रिश्तों को संभाल नहीं पा रहे हैं, मन से भी भरोसा उठता चला जा रहा है। इसी वजह से कोई प्यार का रिश्ता भी आपको परेशान ही किए हुए है। क्या करना चाहिए इस समय में? जिंदगी के बनते बिगड़ते हालात के चलते आपने खुद को काम के प्रति समर्पित कर दिया है, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन फिर भी जिंदगी में एक तालमेल तो बनाना ही पड़ेगा, तभी जाकर खुशियां बनी रह सकेंगी। इसलिए अपनी विनम्रता बनाए रखें। क्या ना करें इस समय में? पहली बात तो किसी नए रास्ते पर बिल्कुल ना चलें, और अगर चलने का फैसला कर ही लें तो फिर अपने फैसलों को बार बार बदले नहीं। कारण कोई भी क्यों ना हो, अपनी जिंदगी को उलझा लेना भी ठीक नहीं है। वृषभ राशि वालों के लिए घर परिवार की खुशियां भी बनी हुई हैं और अपनों से आपको पूरी तवज्जो भी मिल रही है। यही वजह है कि धन लाभ के भी अच्छे मौके बने हुए हैं। क्या करना चाहिए इस समय में? कामकाज की ओर ध्यान लगा दें और अपने लाभ को भी बचाए रखें। पढ़ाई की ओर जो भी आपका मन उठता चला जा रहा है उसे भी संभाल लें, थोड़ा सा ध्यान लगाने की कोशिश कर लें। क्या ना करें इस समय में? कामकाज से जुड़ी चुनौतियों से घबरा ना जाएं। वैसे भी अपने काम या कारोबार को लेकर किसी भी तरह का बड़ा खतरा मोल ना लें, कहीं आप किसी बड़ी परेशानी में ना पड़ जाएं।
तो बस ध्यान यही रखना है कि कहीं किसी बड़ी परेशानी को आप न्योता ना दे रहे हो। ऐसा आप क्या करने जा रहे हैं जिससे परेशानी आ सकती है, तो उस काम को पहले तो समझ लीजिए, फिर मत कीजिए। सवाल लेते हैं ज्योतिष गुरु। सवाल है अमित चौहान का। उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे फरीदाबाद में जन्म हुआ है, तीन बजकर पैंतालीस मिनट ए एम। इन्होंने बीटेक किया दो हज़ार तेरह में, एम बी ए दो हज़ार सोलह में, लेकिन नौकरी इनको अब तक नहीं मिली है। बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं ऑब्वियसली, पैसे से संबंधित समस्याएं भी हैं। क्या इन्हें जॉब ही करनी है या ये बिजनेस के बारे में सोचें, क्योंकि ये ख्याल अब मन में आना लाजमी है। इनकी कुंडली क्या कहती है?
अमित, आपकी कुंडली है जी कुंभ लगन की और मकर राशि की। आपकी महादशा चल रही है राहु की और अंतर्दशा चल रही है शुक्र की फरवरी दो हज़ार बीस तक। जून दो हज़ार सोलह में आपकी एम बी ए भी पूरी हो गई आपने कहा, और उसके बाद भी जॉब नहीं मिली। देखिए, एक समय अच्छा शुरू हुआ है अभी और अगले छह महीने तक चलेगा। इसमें जॉब मिलने की संभावनाएं बहुत अच्छी बनी हुई हैं, तो इस बात का पूरा फायदा उठा लेना चाहिए। पूरी कोशिश कर ले ताकि आपको इस समय जॉब मिल जाए और फिर कोई कमी ना रहे। इस समय जॉब से ही जुड़ना चाहिए। जो बिजनेस का विचार मन में बनता चला जा रहा है वो ठीक नहीं है। अभी बिजनेस ना करें, अभी जॉब ही कर लें।
तो बस आपका इंतजार खत्म हो चुका है, क्योंकि अब से लेकर अगले छह महीने तक आपको अच्छी नौकरी मिलने जा रही है। नौकरी में अपने करियर को आगे बढ़ाइए और चमकाइए। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। आगे बढ़ते हैं हम भी मिथुन और कर्क। अब आपके बारे में देखते हैं कि तेईस मार्च गुरुवार का दिन आपसे क्या कहता है। तो आइए इस दिन के बारे में जो बातें हैं वो हम आप तक पहुंचाते हैं, फिर आपको क्या करना है इस दिन और क्या नहीं करना है वो भी बताएंगे।
मिथुन राशि वालों की अपनी मेहनत से आपके काम को संभालने में मदद जरूर मिलेगी, लेकिन आपकी मेहनत में निखार तभी आएगा अगर आप अपना भरोसा भी बनाए रखेंगे। क्या करना चाहिए इस समय में? हालात कैसे भी क्यों ना हो, अपने साथियों और सहयोगियों से जुड़े रहना होगा। कम से कम उनसे बात जरूर कर लें ताकि परेशानियों से बचा जा सके। क्या ना करें इस समय में? काम के प्रति अपने घटते हुए रुझान का असर अपने घर परिवार पर बिल्कुल ना आने दें। वैसे भी कोई ऐसा फैसला ना करें जिसका असर आपके पैसे पर या आपकी बचत पर आए। कर्क राशि वालों के लिए पैसे की स्थिति संतोषजनक बन रही है और काम को आगे बढ़ाने में मदद भी मिल रही है। एक अच्छा सा बनता हुआ समय है जिसमें बहुत कुछ जैसे आपके काबू में है। क्या करना चाहिए इस समय में? बस एक ही कमी है जिस ओर थोड़ा सा ध्यान दे लेना होगा, वो है आपके साथी, सहयोगी और पार्टनर्स के साथ तालमेल, और अगर आप शादीशुदा हैं तो शादी का तालमेल भी इसमें शामिल है। क्या ना करें इस समय में? अपनी बात से पीछे ना हटें और ऐसा करते हुए विचारों के तालमेल को बिल्कुल ना बिगड़ने दें। अपनी ओर से लोगों की बात को समझने में किसी भी तरह की कमी बिल्कुल ना रखें।
तो दूसरों को समझने में हमसे अक्सर चूक हो जाती है, बस यही चूक नहीं करनी है, इसका हमें ख्याल रखना है। सिंह और कन्या राशि, ख्याल तो हमें अपना रखना ही होता है, क्योंकि दिन मोटे तौर पर हमें अगर हम देखें तो एक जैसे ही लगते हैं, लेकिन उस दिन और उस दिन के पलों में क्या नई बात है ये अक्सर हमें पता नहीं चल पाती है। तो वही नई बात आप तक पहुंचाते हैं ज्योतिष गुरु, क्या करें क्या ना करें की शक्ल में।
सिंह राशि वाले अगर लोगों की बात में कमियां निकालते चले जाएंगे तो ये आपकी गलती होगी और इस तरह की गलती करने की एक आदत सी बन जाती है। हर समय आप लोगों की आलोचना करते रहे तो ये भी ठीक नहीं है। क्या करना चाहिए इस समय में? क्योंकि जिंदगी के दबाव बढ़ रहे हैं, इसलिए उसका असर आपके रिश्तों पर भी आ रहा है और उसे ही संभालने की कोशिश करनी चाहिए।
अपने मन को दुखी करने से तो बचना ही होगा, तभी जाके आप अपने हालात को संभाल पाएंगे। क्या ना करें इस समय में, अगर कभी अचानक कोई लाभ मिल जाए तो इसका यह मतलब ना निकालें कि सब कुछ ठीक है। अपनी सोच में या अपने कर्मों में कोई ऐसी बात ना होने दें जो आपके लिए दिक्कतें बढ़ा दे। कन्या राशि वालों के मन में रिश्तों की अहमियत बहुत है और घर परिवार का सुख आप बना पाएंगे। ये आपकी अच्छाई का असर है कि आपने लोगों से अच्छा तालमेल बना लिया है। क्या करना चाहिए इस समय में? कुछ कमियां फिर भी हैं जिसके चलते बार बार विचारों का मतभेद उभरता है। आपके अपने व्यवहार में भी थोड़ा सा और सुधार लाने की जरूरत है जो लोगों को आपसे जोड़ सके। क्या ना करें इस समय में, लोगों के प्रति अपनी सद्भावना बनाने में अपनी ओर से कोई कमी ना रखें। अपनी अच्छाई की कीमत वसूल करने की कभी भी कोशिश बिल्कुल ना करें।
कहावत है ना, नेकी कर कुएं में डाल। अगर कुछ अच्छा करें तो उसके बदले में आपको क्या मिलेगा, क्या अच्छा मिलेगा, ये नहीं सोचना चाहिए। नेकी सिर्फ मन से करनी चाहिए और फिर भूल जाना चाहिए। आगे सवाल है ज्योतिष गुरु अखिल सिन्हा का, सात दिसंबर उन्नीस सौ अस्सी, बारह बजकर छप्पन मिनट दोपहर में इनका मुरादाबाद में जन्म हुआ है। ये सुभाष सिन्हा जी ने पूछा है अपने बेटे अखिल के लिए। जिस कंपनी में बेटा काम करता था वो कंपनी बंद हो गई है और वो पिछले कुछ महीनों से बेरोजगार हैं। उनको कब तक नौकरी मिलेगी, उनका भविष्य कैसा रहेगा? तो आइए, कुंडली तैयार है, देखते हैं ज्योतिष गुरु क्या कहते हैं आपसे।
सुभाष जी, आपने अपने बेटे अखिल के बारे में पूछा, उसकी जॉब के बारे में। अखिल की कुंडली है जी मीन लगन की और वृश्चिक राशि की। उसकी महादशा इस समय चल रही है जी शुक्र की और अंतर्दशा चल रही है शनि की सितंबर दो हज़ार अठारह तक। बेटा जिस कंपनी में जॉब करता था वो कंपनी बंद हो गई, तो इस वजह से जॉब छूट गई आपने कहा। देखिए, जॉब मिलने का समय तो चल रहा है और बहुत संभव है कि अब तक वो जॉब मिल भी गई होगी। तो इस बात को लेके अब आगे बढ़ना है कि आगे चल के जॉब कैसी बनेगी, कैरियर कैसा बनेगा। आगे चल के अक्टूबर दो हज़ार अठारह से जो समय बनेगा जी, उसमें जॉब चेंज की फिर कोशिश करनी होगी ताकि एक और बेहतर जॉब मिल जाए। तो इस रूप से फिर कैरियर अच्छा बन जाएगा।
तो नौकरी का समय तो चल रहा है और बहुत मुमकिन है कि जब तक इस सवाल का जवाब हम आप तक पहुंचा रहे हैं नौकरी मिल भी गई होगी। हाँ, दो हज़ार अठारह अक्टूबर में फिर एक नौकरी बदलने का एक सुंदर सा समय बन रहा है। उस समय अपनी जॉब चेंज करके अपनी आ, अपनी प्रोफेशनल लाइफ को और बेहतर बना सकते हैं आपके बेटे। तुला और वृश्चिक राशि, जिंदगी को देखिए बेहतर तो हमें खुद ही बनाना पड़ता है। कुछ अच्छे काम करने पड़ते हैं, कुछ मेहनत करनी पड़ती है। ये पता चल जाए कि वो अच्छे काम, वो मेहनत, उनकी दिशा क्या है, तो काम कितना आसान हो जाता है। Aapke Taare यही मौका आपको देता है आपके राशिफल के बाद कैसे, कहां आगे बढ़ना है, कहां नहीं बढ़ना है।
तुला राशि वालों के लिए पैसे को लेकर दिक्कतें पैदा हो सकती हैं क्योंकि आप अपने विचार बार बार बदलते चले जा रहे हैं और यही कारण है कि आपकी परेशानियां थमने का नाम ही नहीं ले रही। क्या करना चाहिए इस समय में? अपनी मेहनत को थोड़ा सा और बढ़ा देंगे तो फायदा जरूर होगा, लेकिन दिशाहीन रूप से सब कुछ करते चले जाने से भी बचना होगा, तभी जाकर हालात बेहतर हो पाएंगे। क्या ना करें इस समय में? अपनी सेहत को नजरअंदाज बिल्कुल ना करें। वैसे भी कोई ऐसा कदम ना उठाएं जिसके चलते आप ही की परेशानियां बढ़ें।
स्थिरता बनाने में इस समय कोई कमी बिल्कुल ना रखें। वृश्चिक राशि वालों के लिए कामकाज को आगे बढ़ाने के कई सारे अच्छे मौके मिलेंगे और उन मौकों में अपने ज्ञान को और बढ़ाने की बात भी शामिल करनी होगी, तभी जाकर आपकी साख उभर कर आएगी। क्या करना चाहिए इस समय में? अपनी मेहनत को लोगों तक पहुंचाने के लिए अपनी बात को कहना भी पड़ेगा। हो सकता है उसमें किसी को परेशानी भी हो, लेकिन अपनी बात को सच्चाई और ईमानदारी से कह देने में ही भलाई है। क्या ना करें इस समय में? कोई भी बात इस रूप से ना कहें जिसमें आपके पैसे का नुकसान हो जाए और कोई भी ऐसा कदम ना उठाएं जिसमें लोग आपको समझ ही ना पाएं। इसलिए इस समय किसी भी बात को जल्दबाजी में करना ठीक नहीं है।
धनु और मकर राशि, सोचना समझना देखिए बहुत जरूरी होता है। हम जब इंपल्सिव होकर कोई डिसीजन ले लेते हैं तब बाद में हमें अफसोस होता है। नहीं होगा अफसोस, क्योंकि हम हर रोज आपको बताते हैं कि क्या करें आप और क्या ना करें आपके राशिफल के साथ।
धनु राशि वालों के लिए भाग्यशाली समय और घर परिवार में सुख का माहौल बना रह सकता है। इसमें आपके अपने व्यवहार की अच्छाई भी शामिल है जो बहुत सूझबूझ के साथ जुड़ी हुई है। क्या करना चाहिए इस समय में? अपनी सोच को बहुत व्यवहारिक बनाना होगा ताकि आपकी बात लोगों को समझ में आए। थोड़ी सी पारदर्शिता भी लाएं और थोड़ा नियमित भी हो जाए। हर चीज आपके हित में बनती चली जाएगी। क्या ना करें इस समय में? सिर्फ लोगों के भरोसे अपने काम को आगे बढ़ाने की कोशिश ना करें। अपनी उन कमियों को भी समझें जो इस समय बनी हुई हैं। अपने मन में किसी भी तरह की कोई गलत भावना बिल्कुल ना रखें। मकर राशि वालों को काम को आगे बढ़ाने के लिए, अपनी मेहनत करने के लिए कई तरह की अड़चनों का सामना करना पड़ सकता है और अगर मन दुखी रहेगा तो उसका असर आपकी कोशिशों पर भी पड़ सकता है। बस इसी से तो बचने की जरूरत है। क्या करना चाहिए इस समय में? निरंतर प्रयास जरूर कर लें, लेकिन किसी भी बड़े कदम को उठाने से बचें। लीक से हटकर आपको कोई बड़ा लाभ हो जाए, शायद ऐसा होना मुश्किल है क्योंकि नुकसान की संभावनाएं साथ ही साथ बनी हुई हैं। क्या ना करें इस समय में? गलती भरा समय है और नुकसान भरा समय है, इसलिए ऐसी कोई गलती कर लेना ठीक नहीं है जिसका असर बहुत दूर तक जाए। अपनी कही हुई बात में भी कोई गलती कर लेना ठीक नहीं।
तो हम हाजिर हैं Aapke Taare के साथ और ज्योतिष गुरु दीपक कपूर जी हमारे साथ बने हुए हैं। तो कुंभ और मीन राशि अब आपकी होगी बात। तो बात चल रही है तेईस मार्च गुरुवार की। अब तेईस मार्च गुरुवार का दिन कैसा है आपके लिए, क्या करना है क्या नहीं करना है, ये आपको नोट करना होगा, क्योंकि जब तक नोट नहीं करेंगे भूल जाएंगे कि हम आपसे क्या कहने जा रहे हैं।
कुंभ राशि वालों के लिए धन लाभ की परिस्थितियां भी अच्छी बन रही हैं और लोग भी आपकी मदद करना चाह रहे हैं, लेकिन आपके मन में वो तसल्ली नहीं बन पा रही है जिसकी की जरूरत है। इसलिए आपके हालात कुछ बेकाबू से होते चले जा रहे हैं। क्या करना चाहिए इस समय में? खर्चों को थाम लेना होगा और अपने मन के भटकाव को भी संभालना होगा। जल्दबाजी में किए गए फैसलों से तो बचना ही पड़ेगा। क्या ना करें इस समय में? अपनी मानसिकता को किसी भी वजह से बिगड़ने ना दें और ऐसा करते हुए अपने से बड़ों को भी नाराज बिल्कुल ना करें। अपने कदम पीछे हटाकर लोगों से फासले बना लेना भी ठीक नहीं है।
मीन राशि वालों के लिए मतभेद का समय है, जिससे बचने की जरूरत है। कई तरह की रुकावटें हैं जिंदगी में, जिन्हें एक एक करके संभालना भी पड़ेगा। क्या करना चाहिए इस समय में? कामकाज की ओर ध्यान देने से बहुत कुछ आपके हित में संभला रहेगा। कम से कम लोग आपकी बात को समझ पाएंगे और आपसे जुड़ना भी चाहेंगे, लेकिन उसके पीछे जो छुपा हुआ है उस विचार को समझने की कोशिश भी करनी पड़ेगी। क्या ना करें इस समय में? ऐसा ना सोचें कि लोग आपकी हर समस्या का समाधान कर देंगे। यह समझ लें कि हर बनती बिगड़ती बात के पीछे कोई ना कोई कारण हो सकता है और उन कारणों को समझने में इस समय कोई भी गलती बिल्कुल ना करें।
तो चाहेंगे आपसे इजाजत, लेकिन याद रखिए वही बात जो शुरुआत में हमने कही थी कि विफलता कई मायनों में सफलता से भी बड़ी चीज होती है। विफलता हमारी पर्सनैलिटी में सैकड़ों नए आयाम जोड़ती है, अपने आप को सुधारने के सैकड़ों मौके देती है। तो अगर जिंदगी में कोई समस्या या कोई शंका हो तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Aapke Taare एट Aaj Tak डॉट कॉम। हमारा वेबसाइट एड्रेस है W W W dot Aaj Tak dot in slash Taare. तो अभी के लिए इजाजत, फिर होगी आपसे मुलाकात ज्योतिष गुरु के साथ लेकर Aapke Taare. नमस्कार।
नमस्कार।